जैसा कि ठंडी के दिन है, आपको अच्छे से पता होगा कि इस केटल के अंदर, इसको केटल बोलते हैं, इसके अंदर हम क्या करते हैं, पानी वानी को गर्म करते हैं, ठीक है ना। आराम से इसको लाते हैं, इस पर ऐसे रख देते हैं, ठीक है ना। अब बहुत सेफ्टी से ऐसे स्विच टिपते हैं, पानी गर्म होने लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इसके अंदर की पूरी साइंस क्या है, किस मैकेनिज्म पर ये काम करता है? पानी गर्म होगा तो अपने माने स्विच ऑफ हो जाएगा, पानी नहीं रहेगा तो ये चल, ये काम ही नहीं करेगा, करंट भी नहीं लगता। कारण क्या है कि इसमें गर्म उर्म ये सब चीज़ हो जाता है। तो इसकी पूरी कहानी समझना है आप लोगों को, बोलना तो पहले इस दोनों को हटना पड़ेगा, तुम लोग जल्दी यहाँ से हटो, जल्दी हटो, है ना? तो क्या है, तो इस कहानी में इसमें सबसे पहले ये केटल कुछ ऐसा दिखाई देता होगा, ठीक है ना। मतलब अलग-अलग भी हो सकता है शेप साइज, लेकिन आपको मोटा-मोटी तौर पे आपको ऐसा दिखाई देगा, ठीक है ना। अगर इस केटल के पार्ट्स को अलग-अलग कीजिएगा, ठीक है, तो ये कुछ ऐसे पार्ट्स आपको दिखाई देंगे। अब ये डिफरेंट डिफरेंट क्या पार्ट्स है, किसका क्या काम है, कोई काम फालतू में तो लगाया गया होगा नहीं, तो कुछ काम ही होगा। तो अब क्या काम है, कैसे काम है, तो सारी कहानी को समझाते हैं। देखिए सबसे पहली बात, ये नीचे का पार्ट है, ये मैं आपको दिखाता हूं, आप आराम से देखिए। ये नीचे का पार्ट है, दिख रहा है। अब ये नीचे के पार्ट में एग्जैक्टली में है क्या इसमें, ठीक है ना। इस चीज को समझने के लिए देखिएगा, इस नीचे के पार्ट को अगर मैं खोलूंगा, जो कि मैं खोलूंगा नहीं क्योंकि ये मेरा अपना है, है ना, ये खोलूंगा तो बिल्कुल ऐसा दिखाई देगा। अब ये पूरी चीज क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहा क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो हमारा काम क्या है, साइंस को आसान से आसान शब्दों में आप तक पहुंचा दिया जाए, ठीक है ना। तो ऐसे हालात में जब आप इसे देखिएगा तो क्या पाइएगा कि ये जो इसका पार्ट है इसको खोलिएगा तो यहाँ पर ये जो है इस तरह का गोला आपको नजर आएगा लगा हुआ, ठीक है ना। क्या नजर आएगा बुआ? गोला। इस गोले में क्या होता है, नाइक्रोम का तार होता है। किसका तार होता है इसके अंदर? आप कहिएगा ये नाइक्रोम का तार क्या होता है, तो चलिए मैं आपको बहुत ही छोटी सा और आसान शब्द में समझाता हूँ। देखो होता क्या है, जैसे कोई भी इस दुनिया में तार होता है तो ओम का नियम बच्चा बच्चा पढ़ा होगा, V बराबर I R, V बराबर I R. तो आर का मतलब होता है प्रतिरोध, जो करंट को रोकता है, रेसिस्टेंस, जो करंट का अपोज करे फ्लो का। तो एक, एक बात बताओ, इस दुनिया में तुम किसी भी चीज को रोकोगे, ठीक है ना, तो जब उसको रोकोगे तो उसकी एनर्जी खत्म होगी, काइनेटिक एनर्जी, और ऊर्जा की नहीं तो उत्पत्ति होती है, ना ही तो विनाश। तो अगर तुम एनर्जी को रोकोगे तो एक एनर्जी बदल जाएगा दूसरे एनर्जी में। तो जो तुम इलेक्ट्रिक एनर्जी है, जो विद्युतीय ऊर्जा है, जब ये तार उसको रोकेगा तो ये हीट में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा? हीट। हीट मतलब उष्मा बन के निकलेगा। तो क्या होता है, हमारे घर में अधिक से अधिक करंट भेजने के लिए हम लोग कॉपर का तार इस्तेमाल करते हैं। उसमें क्या होता है कि कम प्रतिरोध होता है, कम करंट को रोकता है, अधिक से अधिक को जाने देता है, पर रोकता तो फिर भी वो भी है, ठीक है ना, तभी तो तार हमारा गर्म हो जाता है। लेकिन एक ऐसा तार है, नाइक्रोम का तार। किसका तार बउआ? नाइक्रोम का तार। उसके पास ऐसी कैपेसिटी होती है कि वो अधिक से अधिक करंट को रोक सकता है। करंट तो अधिक से अधिक करंट को क्या करेगा, रोकेगा। तो जब करंट को अधिक से अधिक रोकेगा तो यहां पर हीट भी ज्यादा उत्पन्न होगा, उष्मा भी ज्यादा उत्पन्न होगा, जिसकी वजह से इसके अंदर ये जो नाइक्रोम का तार है वो क्या होता है, यहाँ पर उष्मा को छोड़ना चालू करता है, जिससे इसके अंदर रखा हुआ पानी क्या होता है बुआ, खौलना चालू कर देता है। तो इसका मैकेनिज्म समझ में आ गया आप लोगों को कैसे काम करता है, इसमें कोई डाउट? पर अब सवाल है कि ठीक है ये तो हमको समझ में आ गया, पर अब ये सवाल है ये जो केटल है इस केटल को स्विच को जो ऑन और ऑफ करते हैं इससे क्या ही फर्क पड़ता है और कैसे अपने आप ऑफ हो जाता है। इसको पानी गर्म करोगे ना और अपने आप ये गर्म हो जाएगा तो अपने आप ये बंद हो जाएगा, ठीक है ना। ये कैसे होता है, अपने आप कैसे हो जाता है ये इतना सस्ता चीज, ठीक है ना। तो मैं बताता हूँ इसके पीछे का साइंस, ठीक है। देखो इसके पीछे क्या होता है, ये केटल है हमारा, ठीक है ना। इस केटल का ये क्या है बुआ, स्विच है, ठीक है ना। ये स्विच मैंने ऑफ किया ऑन किया। अब इसकी मैकेनिज्म क्या है तो देखो ध्यान से, इसकी मैकेनिज्म ये है, ठीक है ना। अब देखो ये जो स्विच है इस स्विच के अंदर का ये मैकेनिज्म है, ये प्लेट है। अब ये प्लेट होता क्या है जरा समझिए। देखिए क्या होता है, जब पानी गर्म होता है, ठीक है, तो यहाँ पर ये मेटल होता है। और मैं आपको बता दूं कि इस दुनिया में आप देखे होंगे कि दुनिया में किसी भी चीज को अगर तुम गर्म करोगे तो वो चीज फैलेगा, अपना स्थान क्या करेगा, फैलाएगा। इसका दो एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप देखिएगा, अधन गर्म करते हैं, पानी खाना बनाने के लिए जो पानी गर्म करते हैं, देखता है ऊपर का पतीला को नीचे फेंक देता है। क्यों फेंक देता है? क्योंकि गर्म चीज क्या होगा, फैलेगा। लोहा के पटरी जो रेलवे का पटरी होता है उसमें भी गैप छोड़ा जाता है, क्यों? क्योंकि गर्म चीज क्या होगा, फैलेगा। उसी प्रकार अगर कोई तार है या कोई मटेरियल है तो वो गर्म होगा तो अपना फैलेगा कि नहीं फैलेगा, फैलेगा। तो यहां पर क्या करता है, वह दो मटेरियल लगाता है तो सब एक जैसा फैलेगा, लोहा एक जैसा फैलेगा, चांदी एक जैसा फैलेगा, फैलेगा दोनों, लेकिन दोनों अलग अलग अमाउंट में फैलेगा। तो यहां पर दो गो अलग अलग मटेरियल को एक कर दिया जाता है, तो इसको बोलते हैं बाई स्ट्रिप। क्या बोलते हैं बुआ? बाई मतलब दो, बाई स्ट्रिप। कौन सा स्ट्रिप? तो जब गर्म होता है तो एक वो ज्यादा फैल जाता है और एक वो कम फैलता है। तो यहां पर क्या होता है, जब पानी गर्म हो रहा होता है इसमें, ठीक है ना, जब ये पानी गर्म हो रहा होता है तो इसका भाप यहां भी जा रहा होगा, तो ये भी गर्म हो रहा होगा। तो गर्म होते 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 जब ये पानी एक लिमिट के पार गर्म हो जाता है, जिसमें इसका सेट है कि इतना पर ये मुड़ जाएगा, जब लिमिट के पार गर्म हो जाता है तो क्या देखता है कि ये वाला जो है, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ठीक है ना, ये कमजोर का बना हुआ, ये जल्दी फैल जाएगा और ये वाला पार्ट जल्दी नहीं फैलेगा। तो ये वाला पार्ट जब जल्दी फैल जाएगा तो ये वाला अपनी जगह पे बना रहेगा और ये वाला क्या करेगा, जल्दी फैल जाएगा। तो फैलेगा तो ये क्या करता है, इसको फैला देता है, फैलेगा तो इसके साथ ये भी उठेगा, ठीक है ना, क्योंकि कोई भी चीज गर्म होने पर क्या होता है, फैलता है। तो सर ये क्यों नहीं फैल रहा है? ये भी फैल रहा है, ये भी फैल रहा है, लेकिन बाई स्ट्रिप है। बाई स्ट्रिप मतलब दो अलग अलग मटेरियल है, ये ज्यादा फैलेगा और ये कम फैलेगा, ठीक है ना। तो आप देखिए जैसे ये फैला तो उठा देगा इसको, देखिए जैसे ही फैलेगा ये क्या करेगा, इसको उठा देगा, उठ गया क्योंकि गर्म हुआ तो फैला। अब जैसे ही ये उठा तो यहाँ से देखो, इधर से उठेगा तो इधर से दबेगा। अब जैसे ही यहाँ से दबा, अब जैसे ही यहाँ से दबा तो यहाँ से इसका कनेक्शन तोड़ दिया। अब जैसे ही इसका कनेक्शन तोड़ दिया तो अब बताइए यहाँ पर जो है वो अपने आप स्विच ऑफ हो गया। यहाँ पे ये जो स्विच है अपने आप पहले ऐसे था, लेकिन अपने आप ये गर्म होते यहाँ पे टिपा गया। अब तुम्हारा ये करंट जाना अंदर क्या हो गया, बंद, क्योंकि जब सर्किट परिपथ कंप्लीट नहीं है, करंट यहाँ से आएगा लेकिन जाने का तो रास्ते नहीं है, तो अब वो करंट आगे जा पाएगा, तो अब ये गर्म हो पाएगा, तो ऑटोमेटिकली गर्म गर्म होना बंद हो जाता है। तो हम लोग कहते हैं जा ऑटोमेटिक कैसे बंद हो गई है, तो इसीलिए कहा जाता है कि जब पानी गर्म हो जाएगा तो अपने आप ये बंद हो जाएगा, स्विच टिपा जाएगा। समझ में आया कैसे टिपाएगा स्विच? क्योंकि इसके अंदर बाई मेटेलिक लगा हुआ है, गर्म होगा तो फैलेगा, एक को ज्यादा फैलेगा तो इसको क्या करेगा, तार को छुड़ा देगा। जैसे ही वहां से उठेगा तो ये क्या करेगा, इसको ऐसे दबा देगा, दबा देगा, सर्किट क्या हो जाएगा, इनकम्प्लीट, और अपने आप ये क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। इतना बात समझ में आया? अब यही फिनोमिना नीचे भी लगा होता है इस वाले पार्ट में, ठीक है ना। अब एगो प्लस और एगो माइनस। अब इस वाले पार्ट की क्या कहानी है वो जरा दिखाता हूँ, ठीक है। अब देखो इस वाले पार्ट की कहानी आगे लेके गया, ठीक है ना, पर वही प्रक्रिया चलती रहेगा। अब नीचे वाले पार्ट की कहानी देखो, यहाँ पर ये छोटा सा पॉइंट लगा होगा, दिखाई दे रहा होगा आपको, ये वाला पॉइंट दिखाई दे रहा है छोटा सा, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भी क्या लगा हुआ, बाई मेटालिक स्ट्रिप लगा हुआ। क्या लगा हुआ बुआ, बाई मेटालिक स्ट्रिप, ये वाला, ठीक है ना। अब अगर मान के चलिए यहाँ पर तुमने क्या किया, पानी नहीं भरा, इसके अंदर पानी नहीं, कई बच्चा शैतान होता है ना, पानी नहीं भरेगा उसको क्या करेगा, टिप देगा, तो पानी हैवे नहीं करे। तो जब एक बात बताओ, पानी हैवे नहीं करे तो ये जल्दी गर्म हो जाएगा, पानी रहता तो पानी को हीट देता, लेकिन पानी तो अंदर है ही नहीं, तो गर्म कौन होगा, ये वाला मेटल गर्म हो जाएगा। और जब ये वाला मेटल एक्स्ट्रा गर्म हो जाएगा तो ये अपने आप क्या करेगा, एगो बाई स्ट्रिप दोनों फैलेगा, लेकिन एगो ज्यादा फैल जाएगा, तो ज्यादा फैलेगा तो देखो इसको दबा देगा, देखिए नीचे आ गया। अब जैसे ही ये दबाया तो ये वाला पार्ट इसके साथ दबा, और जैसे ही ये वाला पार्ट दबा तो इस दोनों के बीच का गैप खत्म हो गया। अब देखिए, ठीक है, देखिए जैसे ही इसको दबाया, मैं थोड़ा सा हाँ, देखो देखो हो गया। अब वहां पे क्या हुआ, जैसे ये एक पार्ट गर्म हुआ तो दबा, दबाया तो उस पार्ट को पुश किया, उस पार्ट को पुश किया, तो इस दोनों के बीच का कॉन्टेक्ट क्या हो गया, हट गया। तो अब अगर तुम बिना कॉन्टेक्ट हट गया तो करंट इसके अंदर नहीं जाएगा, बंद हो जाएगा। इसी के लिए अगर बिना पानी डाले हुए अगर तुम इसको चढ़ाओगे तो ये क्या हो जाएगा, पानी को गर्म नहीं करेगा और अंदर एक्स्ट्रा करंट नहीं जाएगा, हीट उत्पन्न नहीं होगा, क्योंकि वो बीच का कनेक्शन है तोड़ देता है। और अगर पानी गर्म हो गया तब तब इसका कनेक्शन तोड़ देगा, है ना। तो यही हमारे पूरे केटल का क्या है, साइंस है। तो इतना बात आप लोगों को समझ में आया। तो आज के बाद कभी भी केटल को देखिएगा तो समझिएगा ऑटोमेटिक जब स्विच ऑफ हो रहा है, इसका मतलब दो गो अलग अलग तरह का मटेरियल है, गर्म होने पर एगो ज्यादा फैल जाता है तो वही जाकर उठ जाता है, और जिससे कि क्या होता है वो दब जाता है। समझ में आ रहा है? तो करंट अपने साथ हीट का प्रभाव लेकर आता है। किसका प्रभाव लेकर आता है? हीट का। तो I hope आप लोग केटल की पूरा मैकेनिज्म समझ गए होंगे। आज के बाद इसको देखिएगा तो Newton Physics को याद कर लीजिएगा, याद आ जाएगा ना आप लोगों को। चलिए ठीक है।